नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे चर्चा करूंगी 22 अगस्त 2018 का दैनिक राशिफल। आज बुधवार का दिन है। आज हम देखेंगे कि जो 12 राशियां हैं उनमें से हर राशि को क्या-क्या फल मिलेगा। ये मेरा राशिफल जो है चंद्र राशि पर आधारित है। जिन लोगों का चंद्रमा इस राशि पर है उन पर यह फल लागू होता है, या आप चाहें तो अपने नाम से भी इस राशि को देख सकते हैं। और वीडियो के अंत में मैं आपको मंत्र बताऊंगी जिससे अगर आपके कार्य में कोई भी असफलता आ रही है, बार-बार बाधाएं आ रही हैं, तो वह सफलता दूर हो जाए। हम बात करें मेष राशि वालों के लिए, तो मेष राशि वालों के लिए आज का दिन भी बड़ा उत्तम है। उनके ऊपर भाग्य का पूरा साथ है, काम होगा, वो यात्राएं करेंगे, कई तरह की बिजनेस वगैरह की यात्राएं करेंगे, उसमें पूरी सफलता मिलेगी। व्यापार के संबंध में एक अच्छी स्थिति बनी हुई है। हम जहाँ तक बात करें वृषभ राशि वालों के लिए, तो वृषभ राशि वालों के लिए चंद्रमा आज आठवें घर का है और वो शनि के साथ बैठा हुआ विष योग बना रहा है, जो इस बात का संकेत दे रहा है कि आपके काम में कोई बाधा आने की संभावना है। साथ ही आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, क्योंकि वृषभ राशि वाले जो हैं अष्टम की ढैया के प्रभाव में चल रहे हैं, इसलिए उन्हें अपने माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों के लिए ओवरऑल मौज मस्ती का दिन चल रहा है और वो अपने प्रेम प्रसंगों में भी आगे बढ़े हुए हैं, पर इसके साथ ही साथ ध्यान रखने की जरूरत है कि वो अपने कार्य व्यापार के बारे में जो भी यात्रा कर रहे हैं उसमें सावधानी बरतें, क्योंकि उनके अष्टम भाव में मंगल व केतु की युति बनी हुई है, जो अचानक ही किसी प्रकार की वाहन दुर्घटना दिला सकती है। जहाँ तक हम कर्क राशि वालों के लिए बात करते हैं, तो कर्क राशि के छठे भाव में जो है चंद्र और शनि का विषयोग बन रहा है, जिस बात का संकेत दे रहा है कि किसी प्रकार से शत्रुता उत्पन्न हो सकती है। ये शत्रुता उनके कार्य व्यापार के क्षेत्र में अपने पार्टनर से भी हो सकती है या उनके अपने जीवन साथी से संबंधों में दरार आ सकती है। पर ध्यान रखें किसी भी शत्रुता को इतना ना बढ़ाएं कि कोर्ट कचहरी की नौबत आ जाए, वो उनके लिए बिल्कुल अशुभ सिद्ध होगी। हम बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों के लिए भी समय अच्छा है, वो अपना कार्य के संबंध में नई योजनाएं बना सकते हैं। उनको पराक्रम का ही पूरा साथ मिला हुआ है, हेल्थ भी उनकी अच्छी है और हो सकता है आज वो शहर से बाहर दूर जाने की सोचें, जहाँ पे उनके काफ़ी अच्छा खासा खर्चा आमोद प्रमोद में होने वाला है। कन्या राशि की अगर हम बात करते हैं तो कन्या राशि में ध्यान रखने की जरूरत है कि कन्या राशि के भी काम आज उतनी गति से नहीं चलेंगे जितनी गति से चलने चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखना है, अगर वो कोई सौदा करते हैं व्यापार के संबंध में तो वो सौदे के बारे में पूरी तरह पारदर्शिता बरतें, उसमें कोई उनको किसी प्रकार का कोई धोखाधड़ी देने की संभावना बन सकती है। अब हम बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तो तुला राशि वालों के तीसरे भाव में बैठा चंद्रमा इस बात का संकेत दे रहा है कि तुला राशि वाले आज अपने कार्य व्यापार के संबंध में यात्रा कर सकते हैं, जिसके कारण उनके भाग्योदय होने की भी संभावना है और यात्रा से उनके लिए नए नए ऑप्शन खुलने की संभावना है। साथ ही तुला राशि वालों को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि वो अपने पराक्रम का इस्तेमाल इस तरीके से करें कि उसके जो सोच है उनकी वो पॉजिटिविटी की तरफ जाए। हम बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों के सेकंड हाउस में चंद्रमा शनि के साथ बैठा इस बात का संकेत दे रहा है कि उनको किसी पुरानी इन्वेस्टमेंट से या पुरानी वस्तुओं को बेचने से या उसमें कोई सामान की डीलिंग वगैरह करने से, एंटिक चीज़ों की डीलिंग करने से उनको किसी प्रकार के अचानक ही कोई अच्छा लाभ होने की संभावना जो है वो वृश्चिक राशि वालों के लिए बनी हुई है। आज का दिन यानी लाभ से भरा हुआ है उनके लिए। अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए।
धनु राशि वालों का ध्यान देने की बात है कि उनके लगन पे चंद्रमा शनि के साथ बैठा है, जो इस बात का संकेत दे रहा है कि उनका अगर घर में कोई पैतृक संपत्ति से कोई मामला चल रहा है, यानी पैतृक संपत्ति में कोई कोर्ट में केस चल रहा है, कोई बात है, तो उसके संबंध में उन्हें कोई शुभ सूचना मिल सकती है कि वो उनके कुछ फेवर में जा सकता है या उनके पक्ष में कोई गवाही दे सकता है। इस तरह की कुछ पॉजिटिविटी धनु राशि वालों के लिए चल रही है। अब हम बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। तो मकर राशि वालों के लिए आज का चंद्रमा जो है स्वास्थ्य के हिसाब से सही नहीं है। आज हो सकता है डॉक्टर के पास जाना पड़े, किसी प्रकार की दवाई वगैरह में खर्चा हो। उनको अपनी आंखों का विशेष ध्यान रखना है और आंखों को समय समय पर धोएं जिससे आंखों में कोई प्रॉब्लम ना हो। अब हम बात करें आंखों को उनको इस तरीके से धोना है, क्योंकि आंख ज़्यादा देर कंप्यूटर पर लगाएंगे तो आंखें क्या सूख जाती हैं, इसलिए वो अपनी आंखों को थोड़ी देर बाद कंप्यूटर से हटाने के बाद अपनी आंखों को ठंडे पानी से धोएं। उससे क्या आंखों में नमी रहती है और आंखों संबंधी कोई प्रॉब्लम होने की संभावना नहीं रहती, जो इस समय मकर राशि वालों के लिए चल रही है। साथ ही उन्हें अपने गुस्से पे भी कंट्रोल रखना है, जिस तरीके से उनका बीपी ना बढ़े। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। तो कुंभ राशि वालों का इस समय जो है काफ़ी लाभ और प्रतिष्ठा का है और वो जिस काम में हाथ डाल रहे हैं उस काम में उनका सोना होता जा रहा है। आज भी उनका सफलता का योग बना हुआ है और उनको अगर किसी सरकारी काम में कोई लाभ होने की संभावना है तो आज ही किसी बड़े सरकारी अधिकारी से उनकी मेल मिलाप हो सकती है और आगे के लिए उनका जो किसी वर्किंग डे के लिए उनका एक अच्छा प्रोग्राम बन सकता है। अब हम बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों के आज नए नए कॉन्टैक्ट्स बनेंगे। हो सकता है उनके कुछ कॉन्टैक्ट्स ऐसे बने कि फ्यूचर में चल के उनका लंबे समय में, लंबे अंतराल में उनको उस कॉन्टैक्ट्स का फायदा होगा। इस तरीके से दर्शकों मैंने आपको बताया कि मेष, सिंह, धनु, मिथुन और मीन व कुंभ राशि वाले इस समय जो इस स्थिति में चल रहे हैं कि उनके काम बन रहे हैं, साथ ही उनको काम बनने के साथ ही चंद्रमा का भी पूरा सहयोग मिल रहा है। जब इस आपके साथ ग्रह गोचर भी सही हो और उसके साथ चंद्रमा का भी सहयोग मिल जाता है तो आप मान के चलिए कि आपका काम पूरा ही हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा किसी भी काम के लिए आखिरी गोचर होता है जो हम ढाई दिन के लिए विचार करते हैं, इसलिए उनके काम सिद्ध होने तय हैं। और साथ ही मैं आपको सलाह दूंगी कि वृषभ, कन्या और मकर राशि वाले हतोत्साहित ना हो। जैसे ही कन्या चंद्रमा का गोचर सही होगा, धीरे धीरे जब वो ढैया के प्रभाव से कम दूर होने लगेंगे, उनकी वे उनके भी कामों की गति पकड़ती जाएगी। आज मैं दर्शकों आपको बताती हूँ आपको किस तरह का मंथ है। आज दर्शकों है बुधवार का दिन। अगर आपको लगता है आपके काम में बाधाएं आती हैं तो आप ऐसा करिए कि आपके घर में कोई भी जो सफाई कर्मी आता हो उससे आपको एक तो ध्यान ये रखना है कि आपको उसको कोई दक्षिणा देनी है। वो आपकी श्रद्धा है, ग्यारह रुपये दो, इक्कीस रुपये दो, इक्यावन रुपये दो, जिस तरीके से आपकी काम जितनी बड़ी प्रॉब्लम है उसके हिसाब से आप दक्षिणा दे सकते हैं। उस सफाई कर्मी से एक बात ध्यान रखिएगा, जब आप उससे दक्षिणा दें तो उससे विशेष रूप से कोई ज़्यादा काम अपने घर में मत कराइएगा। उस दिन के लिए उससे काम के लिए माफ़ी कर दीजिएगा, चाहे उस दिन झाड़ू आप मार लें, पर उस दिन उससे ना करवाएं। उससे क्या होगा, जो आपने उसको दान दिया है उसका पूरा फल आपको मिलेगा। और मान के चलिए बुधवार को सफाई कर्मी को दान देने से आपका राहु, बुध और शनि तीनों ग्रह सही हो जाते हैं। और काफ़ी अगर किसी की राहु की दशा चल रही है, बुध की दशा चल रही है या शनि की दशा चल रही है तो उसका बड़ा अचूक उपाय है, यानी सफाई कर्मी को आप देंगे तो उसके आपके घर की काफ़ी नेगेटिविटी दूर चली जाएगी। बस आपको ध्यान रखना है कि उस दिन आपको उससे कोई काम नहीं कराना। इसके साथ ही दर्शकों मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो कृपया से शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।